दोस्तों, बॉलीवुड में जब कोई नई लड़की हीरोइन बनने के लिए आती है तो उसे हीरोइन बनाने से पहले या फिल्म देने से पहले उस लड़की का शारीरिक शोषण किया जाता है और उसके बाद में उसे फिल्म दी जाती है। अगर लड़की इन चीज़ों को झेल लेती है तब तो वह ज़िंदगी में आगे बढ़ जाती है और अगर कोई लड़की यह सब नहीं करती तो उसे कोई फिल्म नहीं मिलती और वह फिल्म इंडस्ट्री से बाहर हो जाती है। आज हम बॉलीवुड की ऐसी ही एक खूबसूरत अभिनेत्री के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने कामयाबी हासिल करने के लिए हर वो काम किया जो कि भारतीय समाज में शर्मनाक माने जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, जिस अभिनेत्री के बारे में हम आपको बताने वाले हैं उनका नाम है Katrina Kaif. बॉलीवुड की सबसे खूबसूरत अदाकाराओं में Katrina Kaif का नाम भी शामिल है। अपनी शानदार अभिनय कला, भोली सी सूरत, सादगी भरे अंदाज के कारण वे लाखों दिलों पर राज करती हैं। लाखों लड़के कैटरीना पर जान छिड़कते हैं, लेकिन कुछ लड़के या अभिनेता ऐसे भी रहे हैं जिन पर खुद कैटरीना ने जान छिड़की है। तो आइए बात करते हैं Katrina Kaif की लव लाइफ के बारे में। Katrina Kaif का नाम सबसे अधिक सुर्खियों में Salmaan Khan के साथ रहा है। दोनों का प्यार इस कदर परवान चढ़ा कि दोनों की शादी करने की खबरें भी आई थी। अभिनेत्री Katrina Kaif बॉलीवुड की उन अभिनेत्रियों में से एक है जो अपने प्यार को पाने में नाकामयाब रही हैं। पहले Salmaan Khan के साथ उनके रिश्ते की खूब चर्चा सुनने को मिली। सलमान और कैटरीना पहले रिलेशनशिप में रह चुके हैं, लेकिन साल 2011 में जब Salmaan Khan ने Katrina Kaif को Ranveer Kapoor के साथ शारीरिक संबंध बनाते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया तो सलमान ने गुस्से में आकर Katrina Kaif को जोरदार थप्पड़ मारा और काफी भला बुरा भी कहा। फिर कुछ दिन बाद ही खबर आई कि कैटरीना गर्भवती हो चुकी है, जिसके बाद सलमान ने जाकर कैटरीना का अबॉर्शन करवाया। अब ये तो नहीं पता कि कैटरीना के बच्चे का बाप Salmaan Khan था या फिर Ranveer Kapoor, लेकिन इस घटना के बाद कैटरीना और सलमान का ब्रेकअप हो गया, लेकिन रिश्ता खत्म होने के बाद भी दोनों दोस्त हैं। यह पहली बार नहीं है जब बॉलीवुड स्टार ब्रेकअप के बाद साथ काम कर रहे हों। इससे पहले भी कई स्टार्स ब्रेकअप के बाद भी साथ काम कर चुके हैं। बॉलीवुड के खिलाड़ी कुमार यानी कि सुपरस्टार Akshay Kumar का नाम अब तक कई अभिनेत्रियों के साथ जुड़ चुका है और इनमें Katrina Kaif का नाम भी शामिल है। दोनों की जोड़ी ने इंडस्ट्रीज को काफी हिट फिल्में भी दी। Akshay Kumar पहले से विवाहित होने के चलते इस जोड़ी का प्रेम प्रसंग अधिक समय तक नहीं चल सका। कैटरीना का नाम बॉलीवुड के चॉकलेटी अभिनेता Ranveer Kapoor के साथ भी जुड़ा है। इन दोनों का प्यार भी एक समय खूब परवान चढ़ा था। हालांकि यहाँ भी Katrina Kaif को निराशा ही हाथ लगी थी। दोनों एक दूसरे के करीब फिल्म राजनीति से आए, हालांकि बाद में दोनों अलग हो गए। कैटरीना अपने प्रेम में अभिनेता Sidharth मल्होत्रा को भी गिरफ्तार कर चुकी है। रणबीर से अलग होने के बाद कैटरीना का दिल Sidharth पर आया। दोनों फिल्म बार बार देखो में साथ काम करते हुए नजर आए थे और इस फिल्म के गाने काला चश्मा से दोनों ने खूब सुर्खियां बटोरी थी। हालांकि कैटरीना Sidharth के साथ अफेयर की खबरों से इनकार करती रही है। साल 2019 में Katrina Kaif का नाम अभिनेता Vicky Kaushal के साथ भी जुड़ा। हालांकि कोई खास जानकारी इस दौरान सामने नहीं आ सकी। अब तक कई अभिनेताओं के साथ इश्क लड़ा चुकी Katrina Kaif फिलहाल बिना किसी जीवन साथी के अपना समय व्यतीत कर रही है।